पुस्तक कागज कलमते चित्तर दा लेख है सदा बहार गुलजार सिंग संदू गाल कार्या निक सुक लिखन वड़े गुलजार संदू जी दी आज का लखवार चो मैं कुछ होर पामें पड़ा ना पर गुलजार संदू दा कॉलम जदो वी सामने आवे मैं जरूर पड़ दिया इस निक सुक दे लखारी गुलजार संदू नाल मेरी जान पच्छान आज तो कोई पेंती चाली वरेतो भी पहला दिये इक समा सी जोदो इकरिशी पवंच दिली इच काम कार दे सी ते मैं ICAR दिली पूसाच पूसा विचले चाली दे करीब दफ्तर सारे इकरिशी पवंचे अंडर आउं दे सी परोधों सी एक दूजे नू नहीं सी जान दे मैंनू जित्तो तक याद है जदो डॉक्टर करंजीत रूस गये था इननू विदाईदी पार्टी सैथ सबा दिली वलों देती गई एस विदाईदी मैं फिल्च गुलजार संदू ते गुर्देव रुपाना ने इक किसा गाया सी मेरा ख्याला है गुलजार संदू नू मैं इती पहली वार देखिया सी गुलब्भी गुलब्भी पामारदा चेरा काड़ी पर मीदाड़ी चंगा पर जवान गबरू पक्की दोस्ती सी गुलजार दी ओदो राज गेल नाल दोहन यां बीवीयां भी शायद ओदो इक कोई हस्पिताल च काम कर दियां सी या फिर इक कोई रैंक दियां सी जदो साहत अकेडमी दा सनमान गुलजार साब नू मिले आ ता मैं इना दी बीवी नू पहली वार मिली सी सनमान समारो शुरू होण वाला सी पर सुर्जीत पहन जी गुलजार न अनुलब रहे सन पता नहीं गुलजार कि थिक हो गया सी मैंनू याद है सांत सिंग सीखों भी एसे गलों बड़े परेशान नजर आ रहे सन अपने व्याच लड़ाख हो जाए चिंता दी गालता सी ही साहत अकैडमी पुरुसकार लैन पे छो एक दिन किसे साहित समागम विच गुलजार सिंग ने अपने बारे आप ही अपने एक पाशंच केहा वे सची गालता ही है कि मैंनू ये सनमान मेरी किताब गर के नी मिले है वैसे संगू जया सुबा है भी नहीं गुलजार साब दा जो मन चौन दा है बिना किसे लुको ते डरतों साफ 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 सब दे सामने केहन तो कदे नीचे जगदे ऐसा सफाई गोश इंसान में पंजाबी साहत कारांच दा कोई होर नहीं देखिया उन्जदा साहत अकैडमी दे सनमाना बारे पला किनू नहीं पता पर कदे गुलजार संदू वर्गी सची गल कैन दा हिया अज तक और ने नहीं कीता सचियां ते द्यानतदार गलां करन तो इलावा उन्हादी बोल बानी दी खोर जो वड़ी खासियत है उन्हादा मुस्करांदा चेरा ते टिचर बा तारा सिंग गुलजार संदू नू इकवारी इना दे दफ्तर क्रिशी पवन मिलन गए लंच टाइम च बार छोटी जी आर्टिफिशल नदी दे के नारे बैठन वास दे प्रोत कुछ गर्मी दी सी ते नदी के नारे एक द्रक थे टा बैठन समे गुलजार हो राने के अब तारा सिंग मैं ता अपनी पागला के बैठांगा ता तारा सिंग चाट बोल उठे अठैर जा पहला मैंनो भी अपनी जुती लाल एंड दे सो दोस्तां चे ऐसे ठटे मजाग करने इना दोवां दोस्तां दी जंदगी दा दस्तूर रहे हैं मजाग पलांको यो प्रेया नाल थोड़ा किता जान दै दिल जानिया नाली बंदा खुल के हस सकता है पापा जी नाल थे डॉक्टर करन जीच नाल गाल करन समय भी मैं हमेशा गुलजार संदू देचे रहे होते मुस्कुराटना बखेर दा खेडा देख्या है मैंनू लगदा है रोंदे नुझे कर कोई हसा सकता है तो ओ ऐ गुलजार संदू शायदे असरो दे नादाई ओ सुपर बोता हुवे मौसमे बहार यार दिल है गुलजार यार रोत कोई भी होवे सकत गर्मी दी या ठरूं ठरूं कर दी सर दी दी पर गुलजार संदू दे चेरे होते सदा बसांतरी तूदा वासरद है रब करे पाचाड़ दा मौसम कदे उदे गुलाबी चेरे उते आवी नादे बारलियां रुतांता सदा मान अंदर लियां बहारां दिया दियनी रहन दिया है मन खिड़या होवे ता बहारी बहार नजर आँदी है, हर थाउं ते, जे कर मन मुसोसिया होवे ता बहारले सारे मौसम पाच्चाडवेची बदले नजर आँदी है, पिछले वीक वरियां तो गुलजार संदू चंडी गड़ जावसे है, दिल्ली दे बहुत सारे साहतकारानो एस जो दाईदा एसास है, पर अवाज मारत्यों चाट अपनी गड़ी चो के दिल्ली पहुन जान दे है, जन तक प्रेस वाले चानजी वालाए गोन गुलजार संदू अंदर कुट कुट के परिया होया है, कि हर किसे दे दुख सोक्च शामल जरूर होना है, पामे दिल्ली ह दिल्ली की पार्त वर्ष्तो बार्व देशां विच्वी गुलजार संदू दे खुश बोई हर थांख हिलरी पई है, यूबा सिटी अमरीकाच इना दे कई आडी बेली इना दी उडीक कर दे रंदी हन, मेरा ख्याल है कि अमरीकाच वस्ते हर शेर दे पंजाबी साहितकार ग साहितकार गुलजार संदू दे आडी हन, बेगम सुर्जीत को और इना तो भी वद मिलन सार है, इना दोहां दा साथ के ओ खिचडी वाला नजरों दे, जिते जानगे दोमे कठे, मैं फिल पामे साहितकारां दी होवे पामे रिष्तेदारां दी, जिंदगी दे राहां दे सा साहितकारां चे जिनने वी जोडे मेरे अनभव चाहिए, उना सारे यां चोई ही इक पती पतनी न जोडे है, जो सारे दुख सोकते सवा सुसाइटियां चे कठा विचर दै, नहीं ता इही देखन चाहिए के जोडियां जग थोडियां नरड बतेरी, अबल तक आर्दे सालमकार होन ता वी बथेरे बखेडे पैंदे वेखिया, विचारे रचना कारां दे परवारता लेख दा काटवा दी मुल पांदे है, पाठक पामे चुक चुक सलामा करन लेख का दे रहांच, पलकां विच्छाण, पर करद्यां ली बहता करके इना दी पछान नी कमे मैं वही पाठका नल सांजा कर रही है, हो सकता है किसी लेखक परिवार चेस तो उल्ट भी होए, एस गल नू लेके मैं डॉक्टर दिलीब कोटे वाना दी कही गल भी मैंनू चेते आ रही है, उननानी 1992 सरस्वती अवार्ड प्रापत करन पिछों पाई वीर सिंग सदन दिली पिछ दसी से, उनना दा कैना के एकवरी उनना दी माता जी अपनी किसे से हेली नाल, पटे आले तो राजगुरे सफर कारी सी, राज किसे मुसाफर दी हतले एक वार्च, डॉक्टर दिलीब कोटी तस्वीर चपी होई, देखके इना दी माता जी दी सेलीने के अल्या कोडे, तेरी ती दीता जो खवार चो फोटो चपी होई है, ता डॉक्टर दिलीब कोटी माता जी ने चाट बुल वट देया उत्तर देता, आहो, ओ दियां तस्वीरां ता खवारां चे छप दियां रनी है, नमाग ता मेरी ती दब थेरा चंगा सी, पर किसे चंगे पासे लौदी मतलब लिखना लिखोना कोई चंगा काम नी है, करदा जोगी ता सदा जोगड़ा ही रन्द है, मुक्तियार गिलिक वरी साधेकार जनकपुरी आया, तो उने मैनू परां करके ट्रिब्यून अखवार ली मैतों सिवा मेरे करदे सारे जियानू अडड़ अड़ इंट्रुव मेरे पतिदेव ने मेरी रचनावा दी जान पहचान बारे उत्तर दिन देयां किया सी, कि मैं था सिरफ बच्चिन त दीयां, दो चार कहानियां, रेडियो उत्तर ही चुनीयां, बस होड़ कुष नहीं जान दा, उधी सैथकारी बारे, मेरी चोटी बेटी नू जोदो इस गलो में गुलजार संदू नालों विवद सुर्जीत संदू दी देन नू को बोल दियां, जिने गुलजार संदू दी कलम दा हमेशा दिलो जाननाल मान सतकार कीता। वाईगरू करे गुलजार संदू दी कलम नू हमेशा सुर्जीत पैन जीवलनों उत्षा, मुहबबत सतकारियों ही मिलदा रे। पावें गुलजार संदू निकसुक लिखन जा फिर गमले दी वेल, सोने दी एट यारुदन बिलियां दे, पर मैंनू लगदा है कि वगो निकसुक लिखना बंद करके आडियां बिलियां अलकीतियां टिचरान विया अक्री रूप देन, ताके देल जानियां दे देला बा वैसे हासाता जिंदगी चो हुन मनफी हुनदा जा रहे हैं, समाजिक हलात टुटदे कार परवारा ने, आज दे मनुख कोलों सारे हसे ठटे कोले हैं, हसना भी क कल है, जिदा चाज गुलजार संदू दी कलम चो आप मुहरे चल करें, सो मेरी गुलजार संदू अगे ही गु उमीद कर दियां गुलजार साब मेरी गलते ज़रूर गौर करंगे, क्योंकि हासे दा रूप उन साधे पंजाबी साहत जो कई मनफी होके रहे हैं, तारा सिंग दे जियोंदे जियोंदे आं दिलीच हास रसी कभी दरबार हुन दे रहे, पर उदे तुर जान पे च्छाँ, स साहिच कोई हास रसी कलम उबर के सामने नहीं आई, हो सकदा है गुलजार संदू, साहिच चाहिए इस कमीनुके से हाथ तक पूरा करन दी, कोशिश करन, क्योंकि कोई दिल दा बाशाई दिल दियों जड़ी दुनिया नो मुड़ सुर्जीत कर सकदा है, तान्वाग